Hi everyone, welcome to my YouTube channel Glamm Secrets और मैं हूं आरती शर्मा। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ये वाली साड़ी ड्रेपिंग लेके आई हूँ। काफ़ी मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि दी डिटेल में ये वीडियो लेके आइए, तो लीजिए स्टार्ट करते हैं अब अपनी ड्रेपिंग। सबसे पहले अपनी हाइट के अकॉर्डिंग साड़ी को पेटीकोट में टक कर लें एंड एक सर्कल लेने के बाद चारों तरफ से पेटीकोट में साड़ी को अच्छे से सेट कर लें। जब एक बार साड़ी प्रॉपर तरीके से पेटीकोट में चारों तरफ से टक हो जाएगी, देन हम आएंगे पल्ले पर और पल्ले को कैजुअली तरीके से ही गैदर करेंगे एंड फिर उसको अपने लेफ़्ट शोल्डर पे रख देंगे। जी हाँ, लेफ़्ट शोल्डर पे रखना है। सीधे पल्ले में हम राइट शोल्डर पे पल्ले को रखते हैं, बट यहाँ पर हम लेफ़्ट शोल्डर पे पल्ले को रखेंगे। बैक साइड से साड़ी का पल्ला लेके आएंगे और उसके कॉर्नर को इस तरीके से अटैच करेंगे एंड देखेंगे कि हाँ भाई इतना हमें फैब्रिक चाहिए। जब एक बार ये डिसाइड हो जाएगा तो हम आएंगे कमर की प्लेट्स पर और फिर बनाते हैं कमर की प्लेट्स। Beginners के लिए मैंने कमर की प्लेट्स एंड शोल्डर प्लेट्स की बहुत बेसिक वीडियोस बना रखी हैं, तो आप सर्च बार में जाके लिखें pleats and Glamm Secrets, pleats Glamm Secrets, तो मेरे चैनल पे जो भी वीडियोस होंगी वो आ जाएंगी। तो देखिए कमर की प्लीट्स बन चुकी है और मैंने उसको पेटीकोट में अच्छे से सेट कर लिया है। अब मैं आती हूँ शोल्डर प्लीट्स पर। तो यहाँ पर मैं जिस तरीके से प्लीट्स बना रही हूँ, यानी कि जब मुझे छोटी प्लीट्स रखनी होती है तो मैं बिल्कुल यही वाला प्रोसेस अपनाती हूँ। बहुत ही इजी होता है एंड इसमें ना बहुत जल्दी प्लीट्स बन जाती हैं और छोटी छोटी पतली पतली प्लीट्स बनती हैं। तो यस, अगर आपको चौड़ी प्लीट्स बनाना अच्छा लगता है तो आप आराम से ही अपने लिए छोटी प्लीट्स बना सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे बड़ी प्लीट्स रख सॉरी छोटी प्लीट्स बनाई हैं। ओके, और मैंने बॉर्डर वाले एरिए को यानी बॉर्डर वाले पार्ट को ऊपर कर लिया है। अब इसके बाद हम इन्हें पिन से सिक्योर कर देंगे। जिस तरीके से मैंने प्लीट्स बनाई हैं सेम आपको भी उसी तरीके से प्लीट्स बनानी होगी। तो इससे आपका जो बॉर्डर वाला पार्ट है जो कि नीचे जाने वाला था वो ऊपर की तरफ आ जाएगा। अब हम बस्ट के पास आते हैं, थोड़ा सा नीचे यहाँ पर हम सारी प्लीट्स को अरेंज करेंगे एंड जो बॉर्डर वाला हमारा पार्ट था उसको ऊपर की तरफ लेके आएंगे। इस तरीके से सेट करेंगे कि सामने वाला समझ ही ना पाए कि फ्रंट वाला बॉर्डर यानी जो फ्रंट वाला फैब्रिक है वो आया कहाँ से। तो यस, ये सेट हो चुकी है। अब हम इन्हें पिन से सिक्योर कर देंगे ताकि ये टस से मस ना हो। तो पिन से सिक्योर कर लिया है मैंने। अब मैं आती हूँ जो हमारे कमर के पास पल्ले का कॉर्नर था उसको सेट करने के लिए। तो अब हम आ, क्या करेंगे कि कॉर्नर को इस तरीके से सेट करके पिन से सिक्योर कर देंगे। ओके, हमेशा ध्यान रखें ये वाली ड्रेपिंग करते समय आपको पहले एक बार सेट कर लेना है कि आपको पल्ले की लेंथ कितनी चाहिए एंड फिर उसके बाद कमर की प्लीट्स बनाना शुरू करें ताकि जो हमारा कॉर्नर वाला पार्ट है वो प्रॉपर शो हो। तो यस, मैंने ड्रेपिंग कर ली है और वाकई में बहुत ब्यूटीफुल ड्रेपिंग हुई है। कैसी लगी वीडियो मुझे ज़रूर बताना और चैनल पे फर्स्ट टाइम आया तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। अभी तक के लिए इतना ही, बाय।